हेलो एंड welcome दोस्तों टू फाइव मिनट्स Engineering. आज का वीडियो आके बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में एक प्रश्न का उत्तर मैं आप तक पहुंचाना चाहूंगा और वो प्रश्न है जुड़ा हुआ with respective term G A I, यानी कि जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। भाई साहब इस फंडे ने, इस टर्म ने जो है ना मार्केट में तहलका मचा के रख दिया है। बड़ा ही ट्रेंडी फंडा है और दिन प्रतिदिन की क्रियाओं में इसका भरपूर ज्यादा इस्तेमाल जो है किया जा रहा है और साथ ही साथ इसका फ्यूचर भी काफी ज्यादा ब्राइट बताया जा रहा है। तो ये वो सही समय है, ये वो सही क्षण है कि इसके बारे में समझ लिया जाए, जान लिया जाए और इसकी डिटेल्स अभी मैं आपके साथ शेयर करना शुरू करने वाला हूं। नाम में देखो एआई लिखा हुआ है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसके ऊपर ऑलरेडी अपन अपने प्यारे चैनल फाइव मिनट्स Engineering पे बहुत सारे वीडियो बना चुके हैं। अब इसके नाम में एआई है, इसका मतलब क्या भाई साहब, ये जो जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डोमेन का ही एक नन्ना सा मुन्ना सा लल्ला है। ये बात आपको जाननी है, समझनी है। और इस नाम में एआई के साथ जी भी लगा हुआ है, जी माने जनरेटिव। और जनरेटिव इस शब्द से आप क्या समझ पा रहे हैं कि भैया ये कंटेंट को जनरेट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, जो आपके जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको बड़े प्यार से जनरेटिव एआई भी कहा जाता है। तो जनरेटिव एआई मॉडल जो रहते हैं भैया, वो आपका कंटेंट जो है वो जनरेट करने की कैपेबिलिटी होल्ड करते हैं और वो कंटेंट बड़ा डाइवर्स है। वो कंटेंट में भैया आप टेक्स्ट भी हो सकता है, भैया आपका कोड भी हो सकता है, आपके इमेजेस भी हो सकते हैं, वीडियोस भी हो सकते हैं, ऑडियो हो सकता है, वॉइस हो सकता है, ऐसी बहुत सारे तरीके का कंटेंट जो है वो आपके जनरेटिव एआई मॉडल जनरेट कर सकते हैं। तो भैया ये तो बड़ी हैरान कर देने वाली बात है, क्योंकि ऐसे भैया रिस्पेक्टिव कंटेंट को जनरेट करने के लिए काफी ज्यादा लोग एक साथ मिलके जब बहुत मेहनत करते हैं, एफर्ट डालते हैं, टाइम डालते हैं, पैसा डालते हैं, तब जाके भैया एक ऐसा कंटेंट सामने खड़ा हुआ दिखाई देता है। लेकिन जनरेटिव एआई की मदद से ये काम ऑन अ क्लिक पॉसिबल हो सकता है, ऑन अ क्लिक ये पॉसिबल हो सकता है। तो भैया ये चीज तो काफी ज्यादा हैरान कर देने वाली है। तो अगर आपको जनरेटिव एआई की ये सारी बातें सुन के हैरानी हो रही है तो जरा सा रुक जाइए। अब जो आगे मैं आपको बताने वाला हूं वो टोटली आपको अनबिलीवेबल साउंड होगा कि सर जी ऐसा कैसे हो सकता है, ना आज तक ऐसा कभी सुना है, ना आज तक ऐसा किसी ने किया है, लेकिन ये हो रहा है, ये चल रहा है कहां पे, गीक्स फॉर गीक्स प्लेटफॉर्म पे एक स्कीम चल रही है। गीक्स फॉर गीक्स एक ऐसा नाम है भैया जो बड़ा ही ट्रस्टवर्दी और पॉपुलर है अमंग ऑल द इंजीनियर्स। यहां पे एक स्कीम चल रही है। कौन सी स्कीम है भैया? अभी तक आपने रिफंड के लिए अलग-अलग कारण सुने होंगे, अलग-अलग स्टेटमेंट सुने होंगे कि हाँ इस वजह से रिफंड दिया गया है, लेकिन ये कारण सबसे अलग है भाई, सबसे डिफरेंट है। पढ़ने के लिए आपको रिफंड दिया जाएगा, पढ़ने के लिए आपको रिफंड दिया जाएगा, बिल्कुल सही सुना। अगर आप गीक्स फॉर गीक्स के पोर्टल पे जाते हैं, उस पे जो भी कोर्सेज अवेलेबल है, आपको जिसमें इंटरेस्ट है अगर आप उसमें एनरोल करते हैं और एनरोल करने के 90 दिन के अंदर, 90 डेज के अंदर अगर आप 90% उस कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको 90% रिफंड तुरंत कर दिया जाएगा।
ये भैया जो स्कीम है गीक्स फॉर गीक्स पर चल रही है, तो आप इसका बिल्कुल भरपूर ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जरूर जाइए, विजिट कीजिए, पढ़िए और पढ़ने के लिए रिफंड क्लेम करिए।
तो यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज के बीच में एक जनरेटिव एआई पर भी कोर्स मौजूद है जिसका नाम है mastering generative AI and ChatGPT, जिसके चैप्टर्स की डिटेल वीक वाइज मैनर में इस वक्त आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। और भैया समय समय पर यहाँ पे कंटेस्ट भी कंडक्ट किए जाते हैं जिनकी डिटेल्स भी यहाँ पे दिख रही होंगी। और बस आपको ज्यादा कुछ करना नहीं है, एनरोल करने के बाद सीधा सीधा सीखना समझना यहाँ पे वीडियोस के थ्रू शुरू कर दीजिए। आर्टिकल्स भी आपको यहाँ मिल जाएंगे और क्विजेस भी आपको यहाँ पे प्राप्त हो जाएंगे। So do check out this course as well.
तो जैसे कि मैं आप सबसे शुरुआत में कह रहा था कि ये जो जनरेटिव एआई का फंडा है ये एक्चुअल में अपने एआई डोमेन का ही नन्ना सा मुन्ना सा लल्ला है। तो चलो उसके रिगार्ड्स में ही एक विजुअल लोकेशन आपको मैं दिखा देता हूं। देखिए भाई साहब, ये है एआई, बराबर है एआई की दुनिया, उसमें आता है भैया अपना एमएल का फंडा। ये डायग्राम एआई, एमएल, डीएल का मैं पहले भी बहुत सारे वीडियोस में बना चुका हूं और इसमें आ जाता है आपका एमएल का सबसेट that is DL, यानी कि डीप लर्निंग, एमएल यानी कि मशीन लर्निंग और एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और उसमें नन्ना सा मुन्ना सा लल्ला यहां पे हमारा generative artificial intelligence deep learning के अंडर यहां पे सबसेट के तौर पे देखने को आपको मिल जाएगा। अब इसका एक बेसिक ढांचा स्ट्रक्चर जनरेटिव एआई का मैं आपको दिखा देता हूं, ये कैसे काम कर रहा है वो बेसिक फंडा भी आपके सामने मैं पेश किए देता हूं। देखो जी, मान लीजिए ये है रिस्पेक्टिवली आपका जी ए I am, यानी कि जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल। अब ऑब्वियस सी बात है, इस मॉडल को ट्रेन तो करना पड़ेगा, तो ट्रेन करना पड़ेगा तो आप क्या दोगे? आप ऑब्वियस सी बात है उससे कोड दोगे। अब कोड से तो मतलब यार कोड के साथ कुछ और भी तो देना पड़ेगा कि नहीं, है कि नहीं? यानी कोड के साथ आपको देना पड़ेगा जी डेटा। अब देखो कमाल की बात है, ये डेटा जो आप जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल को दे रहे हैं, ये लेबल्ड और अनलेबल्ड दोनों को ही प्रोसेस कर सकता है, बढ़िया तरीके से काम कर सकता है। तो यहां पे जो डेटा है वो अनलेबल्ड, यूएल डिनोट करता हूं उसको मैं, और लेबल्ड, ये दोनों के साथ यहां पे आपका मॉडल काम करता है। ये बात आपको समझ में आ रही है। तो जब मैं अनलेबल्ड बोलता हूं तो कौन सी टाइप की लर्निंग आ जाती है? अनसुपरवाइज्ड लर्निंग, अनसुपरवाइज्ड लर्निंग। और यहां जब मैं लेबल्ड डेटा बोलता हूं यानी कि question answer, question answer, question के साथ आंसर भी होगा, यानी कि वो आ जाता है आपका सुपरवाइज्ड लर्निंग के अंडर। तो ये दोनों का जो इस्तेमाल है आपको यहां पे जनरेटिव एआई मॉडल में यूज होते हुए देखने को मिल जाएगा। अब देखो जी, ठीक है, ये सारा कार्यक्रम तो आपका इनपुट साइड पे था। चलो ये इनपुट साइड का कार्यक्रम तो समझ में आ गया। अब सर जी बताइए आउटपुट साइड पे, जैसे मैंने बोला था कंटेंट होता है, आउटपुट साइड पे आपको कंटेंट मिलता है और वो कंटेंट बहुत सारे अलग-अलग डाइवर्सिटी हो सकता है, वैरायटी हो सकता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको टेक्स्ट मिल जाएगा, सही बात है, आपको इमेज मिल जाएगा, आपको वीडियो मिल जाएगा, ऑडियो मिल जाएगा, ऐसी बहुत सारी चीजें एज अ आउटपुट अपने को रिस्पेक्टिवली मॉडल जनरेट करके प्रदान कर सकता है। अगर थोड़ा सा इसके इंटरनली अपन घुसेंगे तो देखेंगे कि यार इसमें एक्चुअली मेजरली आपको दो सब मॉडल्स दिखाई देंगे, यानी कि जनरेटिव एआई मॉडल के अंदर दो सब मॉडल्स मौजूद होते हैं। एक होता है जनरेटर मॉडल, एक होता है डिस्क्रिमिनेटर मॉडल। चलो यहां पे लिख लेता हूं अलग से भैया, एक डायग्राम बनाता हूं जिससे आपको क्लियर आइडिया मिलेगी। तो यहां मैंने बोला था ना डेटा अनलेबल्ड और लेबल्ड, तो जब मैं यहां पे डिस्क्रिमिनेटर मॉडल की बात कर रहा हूं तो वो एक्चुअली लेबल्ड डेटा के साथ डील करता है, लेबल्ड डेटा के साथ डील करता है आपका डिस्क्रिमिनेटर मॉडल। और दूसरी तरफ जो जनरेटर मॉडल होता है वो आपका अनलेबल्ड डेटा के साथ डील करता है, यानी कि यहां पे सुपरवाइज लर्निंग का कार्यक्रम चल रहा है और यहां पे अनसुपरवाइज लर्निंग का कार्यक्रम चल रहा है। इतनी बात क्लियर है। अब देखो जी ये कार्यक्रम चल कैसे रहा है। शुरुआत करते हैं जनरेटर मॉडल से। अब जनरेटर मॉडल जैसे कि अनसुपरवाइज लर्निंग को फॉलो कर रहा है, वो क्या करेगा, नाम के हिसाब से कुछ जनरेट करेगा। लेट से उसने एक इमेज जनरेट किया, क्या किया उसने, एक इमेज जनरेट किया, ठीक है। अब ये जो है ये रियल इमेज नहीं है, ये एक जनरेटेड इमेज है, या फिर इसको और दूसरे सिंपल भाषा टर्म में बोलूं तो एक फेक इमेज है। ये क्या है, एक फेक इमेज है जो कि जनरेटर द्वारा जनरेट की गई है, वो कोई रियल नहीं है। अब डिस्क्रिमिनेटर, जैसा नाम वैसा ही काम। अब डिस्क्रिमिनेटर का काम क्या होता है कि ये जो जनरेटेड इमेज आपके डिस्क्रिमिनेटर को प्राप्त होगी वो बताएगा कि ये रिस्पेक्टिव इमेज आपकी रियल है या फेक है, यानी कि क्या ये एक रियल इमेज है या फिर ये एक जनरेटेड इमेज है बाय द जनरेटर. ये बात आपको समझनी है। और अगर डिस्क्रिमिनेटर ये पकड़ पाता है, अगर वो पकड़ लेता है कि भैया ये जो इमेज थी ये जनरेटेड थी, ये फेक थी, तो भैया ऑब्वियस सी बात है जनरेटर को और बेटर करना पड़ेगा और अपने काम को बेहतर करना पड़ेगा ताकि वो डिस्क्रिमिनेटर को चकमा दे सके। तो एक फीडबैक जो है वो जनरेटर मॉडल को जाता है और भैया उसको समझाया जाता है कि क्या काम कर रहे हो तुम, पकड़ लिए गए हो तुम, तुम चकमा चकमा नहीं दे पाए भैया डिस्क्रिमिनेटर मॉडल को, क्या कर रहे हो, और इंप्रूव करो और बेटर करो। तो ये लूप, ये साइकिल चलता रहता है जब तक जब तक भैया आपका जनरेटर कुछ ऐसा जनरेट ना कर दे जिससे कि डिस्क्रिमिनेटर भी कंफ्यूज हो जाए कि ये रियल है या फेक है। तो डिस्क्रिमिनेटर का काम क्या भैया, लेबल डेटा दे दिया, सुपरवाइज लर्निंग काम कर रहा है, तो उसको बताना है, प्रिडिक्ट करना है, क्लासिफाई करना है कि रियल है या फेक है। और जनरेटर जैसा नाम वैसे ही काम, उसको भैया रिस्पेक्टिवली डेटा जो कंटेंट है वो जनरेट करना है। होपफुली ये सारा मामला जो कि आपके जनरेटिव एआई के साथ जुड़ा हुआ है वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। और भैया जो गीक्स फॉर गीक्स पे एकदम अनबिलीवेबल स्कीम चल रही है उसे भी जरूर विजिट कीजिएगा, लिंक भैया डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं अगले वीडियो में।